Hello everyone, welcome to my channel. I am Geeta and you are watching Geeta's online tips. Guys, आज मैं आपके सामने डिस्कस करने जा रही हूँ कि एयरलाइंस ने फाइनली कुछ रिक्रूटमेंट स्टार्ट कर दिया है। IndiGo Airlines की फ़िलहाल मैं बात कर रही हूँ। गाइस, कुछ रिक्रूटमेंट इन्होंने निकाला है, कुछ नोटिफिकेशन अभी दिया है। जो वैकेंसीज जो निकाली है वो निकाली है Cabin Crew और airhostess की वैकेंसीज इन्होंने निकाली हैं। जो क्वालिफिकेशन क्राइटेरिया है, अगर आप ट्वेल्थ फ्रेशर हैं तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। इंडियन सिटी से कहीं से बिलोंग करते हैं तो you can apply here guys. So so, आज इस वीडियो में गाइस हम देखेंगे कि यहाँ पे जो अगर अप्लाई करना चाहते हैं तो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है, आप कैसे अप्लाई कर सकते हैं, इंटरव्यू की लोकेशन क्या होगी, जॉब लोकेशन क्या होगी, कब होगा इंटरव्यू, ये सब चीज़ें हम इन डिटेल डिस्कस करेंगे। लिंक मैंने गाइस डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको दिया है, अगर आप यहाँ पे अप्लाई करना चाहते हैं, इस फील्ड में इंटरेस्टेड हैं, सो आप वहाँ पे डायरेक्ट जाके अप्लाई कर सकते हैं। वहाँ पे सब कुछ इन डिटेल आप पढ़ सकते हैं कि वहाँ पे एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या होगा, क्या क्या रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ होती हैं इस जॉब की, और सब चीज़ें आप वहाँ पे अप्लाई, अपना सीवी अप्लाई कर सकते हैं। सो गाइस, बात करते हैं first of all eligibility criteria इन्होंने क्या मांगा हुआ है। तो यहाँ पे सबसे पहले आपका, आपकी जो एज है वो 18 टू बिटवीन 27 के एज ब्रैकेट में आनी चाहिए। इससे ज़्यादा है तो गाइस यहाँ पे सिलेक्शन नहीं होगा। मतलब ये जो इनका एज क्राइटेरिया है 18 टू 27 है, तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं, इंटरव्यू के लिए जा सकते हैं। इसके बाद गाइज अगर क्वालिफिकेशन जो इन्होंने मांगी है वो टेंथ प्लस टू किसी भी रिकॉग्नाइज बोर्ड से मांगी है। आपकी कितनी भी परसेंटेज है या फिर आप कितने भी किसी भी स्ट्रीम से हैं, मैथ, कॉमर्स या फिर साइंस, किसी भी बैकग्राउंड से हैं, तो आप यू कैन अप्लाई here. इसके बाद यहाँ पे जो इन्होंने कम्युनिकेशन, इसके आपको पता ही होगा गाइज, अगर आप इस फील्ड से मतलब आप जॉब करना चाहते हैं तो इस फील्ड के बारे में काफ़ी पढ़ते भी होंगे, काफ़ी चीज़ सुनते भी होंगे, तो यहाँ पे ऑब्वियसली अच्छी खासी आपकी कम्युनिकेशन स्किल्स बहुत अच्छी होनी चाहिए, आपकी फ्लुएंसी होनी चाहिए कि आप यहाँ पे जो कम्युनिकेशन है आपको पता ही होगा। अगर आप, अगर आप इस फील्ड से जुड़े हुए हैं, आप इस फील्ड की प्रिपेयर कर रहे हैं, तो आपकी जो इंग्लिश हिंदी कम्युनिकेशन स्किल है, आपकी जो फ्लुएंसी है बोलने की, आप बिना अटके कंटिन्यू बोल पा रहे हैं ये नहीं, ये सब चीज़ें इंटरव्यू में नोटिस की जाती हैं। ये सब चीज़ें इन्होंने मैंडेटरी मांगी हुई हैं। इसके अलावा जो आपकी हाइट है यहाँ पे 155 सेंटीमीटर तक होनी चाहिए, और आपका जो यहाँ पे बीएमआई वगैरह है वो आई थिंक 18 टू 27 है। बीएमआई आप नेट पे भी कैलकुलेट कर सकते हैं। बीएमआई यहाँ पे नहीं दिया हुआ है, लेकिन जहाँ तक मेरे को पता है जो बीएमआई आपका होना चाहिए वो 18 टू 27 इस जॉब में होना चाहिए। आप इसके अलावा गाइज यहाँ गाइज जो इन्होंने मांगा हुआ है, जो आपका अपीयरेंस है वो आपकी बॉडी लैंग्वेज है वो काफ़ी पॉजिटिव होना चाहिए, वेल ग्रूम्ड होनी चाहिए, और आपका इन्होंने बोला हुआ है no tattoos visible in uniform. आपके जितनी भी बॉडी पार्ट विजिबल हैं, जैसे कि जब आप यहाँ पे ड्रेस पहनेंगे, आप नेक हो गया या हाथ हो गया, वहाँ पे आपका कोई बर्थ मार्क नहीं होना चाहिए, कोई टैटू वहाँ पे नहीं होना चाहिए।
सो, इस टाइप से गाइज उन्होंने कुछ रिक्वायरमेंट्स मांगी हुई है। और अब बात करें यहाँ पे, अब यहाँ पे अगर एक बात और मैं आपको बताऊँ, जो आपकी यहाँ पे हाइट मेज़र की जाती है वो आपका विदाउट सैंडल्स की जाती है, आपको मतलब सैंडल्स उतार के आपकी यहाँ पे हाइट मेज़रमेंट किया जाता है, वो हाइट आपकी एक्चुअल यहाँ पे मानी जाती है। इसके अलावा गाइस यहाँ पे मैरिड की बात करें तो मैरिड का इन्होंने कोई ऐसा नोटिफिकेशन नहीं दिया हुआ है, यहाँ पे गर्ल्स ही अप्लाई कर सकती हैं, फीमेल्स ही यहाँ पे अप्लाई कर सकती हैं, क्योंकि इंडिगो फीमेल्स को ही हायर करती है। अगर बात करें गाइज मैरिड की, तो मैरिड के लिए उन्होंने कोई नोटिफिकेशन नहीं दिया, ये डिपेंड करता है at the time of interview कि यहाँ पे आप खुद को कैसे कैरी कर रहे हैं, खुद को कैसे अपेयर कर रहे हैं, तो ये सब चीज़ें मैटर करती हैं। ऐसा कोई यहाँ पे इन्होंने नोटिफिकेशन नहीं दिया है, ऐसा कोई बोला नहीं है कि ये लोग मैरिड को हायर नहीं कर रहे हैं। इसके बाद गाइज उन्होंने कुछ रेस्पॉन्सिबिलिटीज़ दी हैं, आप जाके लिंक में जाके पढ़ सकते हैं और उसके अकॉर्डिंग अपना सीवी अपडेट करके यहाँ पे जो रेस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं जो भी दी हुई हैं अपने सीवी को अपडेट करके यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। अब यहाँ पे जो इंटरव्यू की मैं अगर बात करूँ कि इंटरव्यू कब होगा, तो यहाँ पे इन्होंने ऐसा स्पेसिफिक कोई क्राइटेरिया नहीं दिया है, बट जहाँ तक मेरे को पता है इंडिगो का जो ऑफिस है वो गुड़गांव में है। अगर आपका यहाँ पे सीवी शॉर्ट लिस्टेड हो जाता है तो मे बी आपको गुड़गांव बुलाया जाए। यहाँ पे जो इंटरव्यू के चांसेस हैं लग रहे हैं मार्च तक हो सकते हैं, क्योंकि सभी एयरलाइंस धीरे धीरे अपना रिक्रूटमेंट स्टार्ट कर रही हैं। तो मे बी अगर मार्च तक सब कुछ सही हो जाता है तो आपका फेस टू फेस इंटरव्यू होगा, आपको गुड़गांव बुलाया जाएगा, आपका सीवी अगर शॉर्ट लिस्टेड हो जाता है। अब जो गाइस यहाँ पे जॉब लोकेशन इन्होंने दी हुई है वो हैदराबाद, कोची, बेंगलुरु और चेन्नई, यानी यहाँ से आपको फ्लाई करना होगा, ये आपका वर्क स्टेशन होगा। सो यहाँ सो गाइज यहाँ पे अगर बात करूँ यहाँ पे एक्सपीरियंस की, तो इन्होंने ऐसा कुछ नहीं मांगा कि ये लोग एक्सपीरियंस को हायर कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं। जो भी पॉइंट्स इसमें मेंशन है, जॉब क्राइटेरिया, वो सब मैंने आपके साथ में डिस्कस कर दिए हैं। एक बार आप खुद भी लिंक पे क्लिक करके चेक कर सकते हैं कि क्या इनकी रेस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं, क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, सब कुछ अच्छे से डिटेल में समझ सकते हैं। और जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे आपको अपना सीवी अपडेट कर देना है। अगर आपका सीवी यहाँ पे शॉर्ट लिस्टेड हो जाता है तो ये लोग आपको कॉल करके इंटरव्यू के लिए बुलाएंगे। अगर आप cabin crew की जॉब में इंटरेस्टेड हैं तो आप मैंने लिंक में डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, आप वहाँ पे जाके सब कुछ अच्छे से डिटेल में पढ़ सकते हैं, क्या इनका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, क्या रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं। और वहाँ पे जाके आपको ऐसा ही कोई एक ऑप्शन आएगा, वहाँ पे जाके आपको अपना सीवी अपडेट कर देना है। अगर आपका सीवी शॉर्ट लिस्टेड हो जाता है तो इंडिगो आपको आपके फेस टू फेस इंटरव्यू के लिए बुलाएगा। ऐसा अभी इन्होंने कुछ बताया नहीं है, लेकिन फिलहाल आप अभी अप्लाई कर दें, मे बी फरवरी मार्च तक सब कुछ सही होता है तो आपको फेस टू फेस इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा। सो गाइज मुझे इसी वैकेंसी के बारे में आपको अपडेट करना था। अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, वहाँ पे जाके अप्लाई कर सकते हैं। अगर फिर भी कोई क्वेरी है तो अगर मुझे पता होगा तो मैं definitely I will answer you. So बस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गाइज बाय बाय।